खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए उद्धर ठागरे सरकार की पूरी कैबिनेट किस तरह की होगी अब पता चल जाएगा कि तारीक पे तारीक के बाद में आखे तीज तारीक को मंत्र मंदल विस्तार होने जा रहा है यह अब आधिकारी तौर पर सफ़्ट किया गया है 30 December को करीब 11.12 अब तक समय सब्सक्राइब के समय में कैबिनेट विस्तार होगा और विधान भावन के जो एरिया है विधान भावन में यह कैबिनेट विस्तार होगा शपत दी जाएगी 36 नय मंत्रियों को शपत दिलाए जाएगी जिसमें से 13 नय मंत्री NCP के होंगे 13 नय मंत्री शिवसिना के होंगे और 10 मंत्री जो हैं वो कॉंग्रेस के होंगे जिसमें तेरा में से दस कैबिनेट और तीन राज्यमंत्रिपद ऐसे तेरा तेरा दोनों एंसीप्यों और शुसना को दिये गए हैं और दस मंत्रिपदों में से आठ कैबिनेट हैं और दो राज्यमंत्रिपद कॉंग्रेस को दिये गए हैं चपति नए मंत्रियों को शपत दिलाए जाके जिसमें सबसे बड़ा नाम है अजीत पौवार का अजीत पौवार को उपमुक्य मंत्रि पद बनाने की जानकारी सामनी आ रही है वही एंजीत में ग्रह मंत्री किसे बनाए जा इसको लेकर जो है असमजस्त की सिती थी चरद परचे पटिल और जयन पटिल का नाम है फाइनाइन्स मिनिस्ट्री संभवता अजीत पौवार को दी जाएगी ऐसा कहा जा रहा है इसके अजावाश रूसेना में भी कई सारे मंत्री हैं कॉंग्रेस में भी कई सारे मंत्रि जिसमें अशोक चवान जो पूरू मुक्य मंत्र अजी इसमें प्रणाती शिंदे का नाम चल रहा है एंशी पी में भी कुछ युवाश चेहरों को जो है इस बार मुका दिया जाएगा मंत्री मंदल में ऐसी जान करें और शिवसेना में भी शेत्र के मुताबिक लोगों के या नेताओं के नाम मंत्रीपत के लिए गये हैं तो ऐसे में एक बैलेंस गवर्मन्ट गवर्मन्ट देने की कोशिश तीनों सरकार करके तीनों पार्टियां करके कर रही है और यह अब तीस तारीक को तैय होगा और बता जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद इस पूरी जानकारी के लिए